तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके यूडियो चल्ट थिंक स्वस्स में मेरा नाम है आर्क्यो महत्तू और मैं प्रस्तू थू आपके सामने एक और नहीं तथा अमेजिंग वीडियो के साथ आपको जानकारी तथा गयान देने तो फ्रेंट इस बात में कोई भी डाउट नहीं कि आज भी इस दुनिया में कई ऐसे रहसे हैं जिससे मनुस्ते अंजान है और यही कान है कि मनुस्ते हर दिन किसी ना किसी नहीं रहसे परजित होता है और आस्तरे चकित रह जाता है आज हम इस वीडियो के अंदर कॉफिन बर का मतलब क्या होता है कॉफिन यानि की ताबुत ताबुत उस वस्तू को कहते है जिसमें मरे हुए वैक्ति की लास रखी जाती है इस तरह कॉफिन बर्थ का मतलब हुआ मरे हुए के द्वारा बच्चे को जन्म देना या फिर कॉफिन बच्चे को जन्म देना दोस्तों इससे पहले कि आप यह सोचे कि कौफिन बर्त को इधानमिक प्रत्हा या फिर कोई अन्ध 95 मैं आपको यह बताना चाहँगा कि यह कोई यह अन्धिसुस्वास नहीं है बल्कि वध्गयानिकों इस पर रिसर्च की है और इसी सर्च माना है कॉफिन बर्थ को अच्छे से समझने के लिए मैं आपको एक अजीब सी घटना बताना चाओंगा जिससे जानने के बाद आप कॉफिन बर्थ के बार में सब कुछ जान जाएंगे और आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल नहीं रहेगा तो चली आएए इस घटना के बारे में जानते हैं तो दोस्तो एक घटना है साउस अफरिका के गाव मठिया से की जहां एक गर्वती महिला की मिर्थिव हो जाती है मिर्थिव के बाद उस महिला की डैट बोडी को 10 दिनों तक हस्पाताल में रखा जाता है और 10 दिनों के बाद हस्पाताल वाले उस महिला की डएड़ बोडि को एक ताबूत में रखकर उस महिला के घरवालों को दे देते हैं जब उस गर्वती महिला के घरवाले उस ताबूत को खोल कर देखते हैं तो वह आस्चरे चकित रह जाते हैं क्योंकि उस महिला ने एक बच्चे को जनम दे रखा था हाला कि ताबूत बंध होने कारण बच्चे की मृत्यू हो गई थी इस घटना के पूरी दुनिया में काफी चर्चया हुई कई रिसर्ची भी हुए तथा अंत में एक डॉक्टर की टीम ने इसका कान खोज निकाला किया कैसे एक मरी हुई महिला ने एक बच्चे को जन दिया डॉक्टरों की रिपोर्ट के मुटाबिक जब वो महिला मरी थी तब वो गर्वती थी तथा उस महिला का नो महिले का गर्वकाल पूरा हो गया था जब उस महिला के मिर्ती हुई तो उस महिला की डैट बोडी को सुरक्षित एक हस्पताल में एक निस्ची तापमान पर रखा गया था जिस कारण उस महिला के पेट के अंदर कई प्रकार के गैस बनने लगे जिससे उस महिला का पेट खूलने लगा तथा जब गैस की मातरा अधिक हो गई तो इस महिला के गर्भ में फल रहे बच्चे को उन गैसों ने धकेलना शुरू कर दिया जिससे बच्चा मा के गर्भ से बाहर आ गया, लेकिन दोस्तो इस बात का भी तक पता नहीं चला है कि जब बच्चा अपने मा की गर्ब से बहा निकला तो क्या वो जिंदा था या फिर मरा हुआ पैदा हुआ था क्योंकि किसी ने भी उस बच्चे को जर्म लेते नहीं देखा था तो दोस्तो इस बात में कोई भी डाउट नहीं है कि कौफिन बर्द एक रहसमई और आश्चरे शक्रकित कर देने वाली घतना है पर यह एक मा की सक्ति को भी दर्शाता है कि कैसे मा का सरी मरने के बाद भी बच्चे को जर्म देने का प्रयास करता है दोस्तों कॉफिन बन की घटनाय पूरी दुने में बहुत ही कम होती है परन्तु आपको यह जानकर आज चरेख और कि भारत में भी एक ऐसी घटना घटित हो चुकी है भारत में भी एक ऐसी घटना घटने का जिक मिलता है कि 2007 में एक महिला ने अपने मौत के बाद एक जिन्दा बच्चे को जन्म दिया यहाँ बात कितनी सच है और कितनी जूट इस बात का कोई सबूत तो उपलवद नहीं है क्योंकि इस घटना पर किसी ने भी रिसर्च नहीं की लेकिन सोचने वाली बात तो यह है कि भारत में घटेत इस घटना में यह दावा केव की मिर्ट महिला ने जिन्दा बच्चे को जन्म दिया और वैज्ञालेक भी आसता कि यह नहीं जान पाए है कि कौफिन बर्थे में जो बच्चा जन्म लेता हो जिन्दा होता है या फिर मरा हुआ इसलिए इस बारे में कुछ कहने जा सकता कि यह घटना कितनी सच है परन्तु यह बात तो पूरी तरह सच है कि कौफिन बर्थ तो होता है यह बात अदर है कि ऐसी घटना करोरों में होती है पर ये बात पूरी तरह 100% सच है कि ये घटना होती है तो दोस्तों मुझे आचा है कि आपको दिलचस्प जानकारी अच्छी लगी होगी प्लिस कॉमेंट करके जरू बताए कि आप कॉफिन बर्थ के बारे में क्या सोचते हैं तथा अगर आप कॉफिन बर्थ के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो प्लिस डिस्क्यूशन बॉक्स चेक करें आपको आपको लिक मिल जाएगी जहां से आप एजली बहुत साई जानकारी प्राप कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हो सके तो कमेंड करके अपने वैल्यूबल थौट्स भी हमें जरूर बताए सो फ्रेंस बाई बाई टेक कैर जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में